Welcome guys, JK Loan job channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं multiple choice question for pre exam nursing paramedical pharmacy. बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत क्या बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जो NCERT थी वो हम पढ़ चुके थे साइंस एम के चैनल में, जीवों में जनन, ठीक है। उसी बेस पर ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है। NCERT का पहला चैप्टर उसी के बेस पे, ठीक है। अगर आपने चैप्टर नहीं पढ़ा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, उस चैप्टर को पढ़ लीजिए पहले। उसके बाद अगर आप ये प्रैक्टिस क्वेश्चन करते हो तो आपके लिए बहुत ही बहुत हेल्पफुल रहने वाले हैं, ठीक है, ठीक है ना। जिसने पढ़ लिया उनका बहुत बहुत धन्यवाद, उनका बहुत बहुत अच्छा फ्यूचर ब्राइट होने वाला है। तो शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट के। उच्च श्रेणी के पौधों में अर्धसूत्रण किस समय होता है? अब जिन्होंने NCERT पढ़ी होगी, जो मैंने पढ़ाई थी, तो इसको ईजिली कर सकता है और वो स्टूडेंट्स को करेगा, ठीक है। तो बताइए, युग्मक बनते समय या फिर निषेचन के समय, फर्टिलाइजेशन के टाइम पे, या फिर भ्रूणोद्भव यानी कि एम्ब्रियो डेवलपमेंट, या फिर सीड्स यानी कि बीज में, बताइए उस श्रेणी के पौधों में अर्धसूत्रण किस समय होता है? सिंपल, राइट ऑप्शन हमारा हो जाएगा युग्मक बनते समय यानी कि गैमेट बनते समय, राइट ऑप्शन फर्स्ट हमारा हो जाएगा, ठीक है ना। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, केचुआ प्राणी है। केचुए के बारे में सब जानते होंगे। केचुए यानी कि जो खेतों में होते हैं ना बहुत सारे लॉन्ग सर्पिल आकार के, उस टाइप के। अब किसान के जो बेटे होंगे तो जानते होंगे, जो किसान फैमिली से बिलोंग करते होंगे तो केचुए के बारे में सब जानते होंगे, ठीक है। तो उनके बारे में पूछा गया है कि एकलिंगी है या द्विलिंगी या अलिंगी या नपुंसक होता है, बताइए। और मैंने पढ़ाया भी था आपको अच्छे से NCERT का फर्स्ट चैप्टर साइंस एम के चैनल पर, जिसको याद होगा वो इजीली कर सकता है। और मैंने वहाँ पर इस पर थोड़ा सा प्रेशर भी किया था आपको कि किस प्रकार से आपको याद रखना है एक लिंगी का उदाहरण, द्विलिंगी का उदाहरण, और प्लांट्स का क्या होता है और एनिमल्स का क्या होता है, एक लिंगी के उदाहरण और द्विलिंगी के उदाहरण। तो ये द्विलिंगी का एनिमल्स में है, तो बताइए इसका एग्जाम्पल क्या होगा। तो सिंपल, केचुआ प्राणी है यानी कि द्विलिंगी होता है, यानी कि इसमें मेल और फीमेल जो ऑर्गन है इसमें एक में पाए जाते हैं, तो हो गया द्विलिंगी, ठीक है। तो ये मैंने वहाँ पर भी समझाया था जब NCERT मैंने आपको पढ़ाई थी साइंस एम के चैनल पर। और ऐसे क्वेश्चन अक्सर आपसे पूछ लिए जाते हैं, आपका जो प्रे एग्जाम है नर्सिंग का, पैरामेडिकल का, फार्मेसी का, इन एग्जामों में। सो हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा द्विलिंगी होता है केचुआ, ठीक है, ऑप्शन बी करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इनमें से कौन सा भाग द्विगुणित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और ये भी मैंने अच्छे से आपको एक्सप्लेन किया था कौन सी चीज़ द्विगुणित होती है और कौन सी चीज़ अगुणित होती है, ठीक है ना। तो बता दो, युग्मनज होता है, अंड होता है, पराग होता है, या फिर नर युग्मनज यानी कि स्पर्म होता है। अब तो सिंपल, वेरी सिंपल, अगर आपने पढ़ा होगा तो वहाँ पर आ गया तो सबको लगभग ऑलमोस्ट, ठीक है। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा युग्मनज, ठीक है। क्यों होता है आपको पता है कि स्पर्म और एक दोनों मिलकर क्या बनाते हैं, युग्मनज बनाते, तो वो द्विगुणित होता है। अगर बात कर लेता है यहाँ पर कि अगुणित क्या होते हैं, तो इसका राइट ऑप्शन फिर क्या होता, फिर हमारा राइट ऑप्शन होता है या फिर या तो अंड होता फिर या फिर स्पर्म होता है, ठीक है। यानी कि ये पराग है, ये भी अगुणित होता है, क्लियर, तभी तो ये मिलकर द्विगुणित बनते हैं, तो सिंपल, ठीक है ना। तो यहाँ पर ए हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा युग्मनज, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की और। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इनमें से कौन सा भाग अगुणित है। ये जस्ट उसके अपोजिट क्वेश्चन आपसे पूछ लिया गया है, ठीक है। बट आपको डायरेक्ट आंसर देना नहीं है, उधर जो ऑप्शन यहाँ पर दिए हुए हैं उनसे नॉलेज लेना है, यानी कि यहाँ पर जो थ्री दिए हुए हैं ना उनसे आपको नॉलेज लेना है कि ये थ्री हमारे द्विगुणित है और कोई एक यहाँ पर दिया हुआ है वो अगुणित है, ठीक है। तो आपको बताना है कि इसका राइट ऑप्शन क्या होगा, बताइए क्या होगा, अंडाशय, पराकोश, पराकण या फिर युग्मनज। सो स्टूडेंट इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा सी, पराग, ठीक है। और बाकी जो अंडाशय, पराकोश और युग्मनज ये सब क्या है, द्विगुणित है, यानी कि आप नोट्स बना सकते हो कि द्विगुणित अंडाशय, पराकोश और युग्मनज है, ठीक है ना। इस प्रकार से आप नोट्स बना सकते हो। जो पिछला वीडियो था उनसे आप ये सीख ले सकते हो कि वहाँ पर तीन चीज़ें दी हुई थी, वो क्या थी, वो अगुणित थी, तो वहाँ से अगुणित की नॉलेज आप ले सकते हो। तो इतनी सारी नॉलेज आप ले सकते हो यहाँ से। सो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितनी नॉलेज यहाँ से लेना चाहते हो, ठीक है। तो हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर फिलहाल पराग, यानी कि सी, ठीक है ना। और लिख लेना कि कौन से अगुणित होते हैं और कौन से द्विगुणित होते हैं, ऐसे क्वेश्चन अक्सर आपसे पूछ लिए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जो पुनरुद्भवन होता है यानी कि रीजनरेशन होता है कि क्रिया के निम्नलिखित में से किसमें होती है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और मैंने बताया अभी था जब वो चैप्टर हमने पढ़ा था NCERT का, पढ़ा था नहीं पढ़ा था साइंस एम के चैनल में, उस टाइम पे मैंने आपको रिकमेंड भी किया था कि ये चीज़ आपको याद रखनी है कि कौन से में क्या होता है, ठीक है। स्पंज में क्या होता है, स्पाइग्योरा में क्या होता है और पेनिसिलिन में किसके थ्रू प्रजनन होता है, कारा में किसके थ्रू प्रजनन होता है। अगर आपको ये चीज़ पता होगी कि किसमें किसके थ्रू प्रजनन होता है, ठीक है, तो आप ईजिली इसको कर सकते हो, ठीक है। प्रजनन के टाइप हमने पढ़े थे सेक्सुअल, असेक्सुअल और कायिक। तो उसके अंदर डीपली जब हमने कुछ एग्जाम्पल पढ़े थे तो वहाँ पर हमने बात की थी कि किसमें कौन, जैसे कि प्लेनेरिया हो गया तो उसमें रीजनरेशन किसके थ्रू होता है, लीवर हो गया उसमें किसके थ्रू होता है, ठीक है। तो कुछ एग्जाम्पल थे जैसे कि अमीबा हो गया, इसमें किसके थ्रू होता है, असेक्सुअल होता है। स्पंज हो गया, इसमें किसके थ्रू होता है, रीजनरेशन का थ्रू, पता है। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा स्पंज, ठीक है, राइट ऑप्शन ए हो जाएगा।
सो स्टूडेंट, मैं आपको रिकमेंड करूंगा जिन स्टूडेंटों ने वो NCERT का फर्स्ट चैप्टर वाला वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज़ नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, इस वीडियो कंप्लीट होने के बाद उसको देख लीजिए या फिर उस वीडियो को देखने के बाद इसको देखिए, तब आपको अच्छा सा समझ में आएगा। और ये जो और यहाँ पर चीज़ दी हुई है जैसे कि पेनिसिलिन का रहा, अगर इनका भी आपको कौन सा प्रजनन होता है ये देखना है तो वो चैप्टर आपको पढ़ना होगा, ठीक है। तो अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, जलकुंभी 65,000 से अधिक पौधे कितने माह में उत्पन्न कर सकती है? ये डायरेक्ट क्वेश्चन है, थ्योरेटिकली अगर आपने पढ़ी होगी बुक्स तो आप इसका आंसर दे सकते हो, ठीक है। और मैंने आपसे बोला भी था कि वो जो चैप्टर है आपको पूरा पढ़ना है, ठीक है, क्योंकि हमने बेसिक बात की थी कि क्वेश्चन किस प्रकार से बन सकते हैं। अगर आपने अंदर थोड़ा सा भी पढ़ा होगा ना तो इसका आंसर इजीली आप दे सकते हो। डायरेक्ट क्वेश्चन है, वैसे कोई दिमाग लगाने वाली बात नहीं है। और वैसे मैंने पढ़ा था तो मेरे को तो पता है कि कितने माह होता है, तो होता है आठ माह, ठीक है। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा आठ महीने, ठीक है, यानी कि ऑप्शन ए हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की और। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, इनमें से कौन केवल एक बार अपने जीवन काल में पुष्प पैदा करता है? इसके ऊपर वो जो चैप्टर पढ़ा था NCERT का फर्स्ट, जीवों में जनन, वहाँ पर मैंने अच्छे से समझाया था बांस के बारे में, ठीक है। तो डायरेक्ट क्वेश्चन है कि बांस में ऐसा होता है अपने जीवन काल में पुष्प यही पैदा करता है, ठीक है। और वो चैप्टर आप देख लेना, डिस्क्रिप्शन लिंक दिया हुआ है, वहाँ पर मैंने अच्छे से बताया था, जिन्होंने नहीं देखा है। और जिन्होंने देख लिया वो तो फ़ायदे में है सही, जिन्होंने चैप्टर पढ़ लिया तो बहुत फ़ायदे में है, ठीक है। तो सिंपल सा क्वेश्चन है और डायरेक्ट क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं तभी तो उनका सिलेक्शन होता है। सिंपल, ये हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा बांस, ठीक है। तो अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की और। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्न में किसमें बारह वर्ष में सिर्फ एक बार फूल खिलते हैं? बारह सालों में एक बार। जनरल नॉलेज होगी आपको अगर थोड़ी सी भी, थोड़ी सी भी बॉटनी के बारे में तो आप इजीली कर सकते हो। और जीवों में जनन उसी चैप्टर से लिया गया है, ठीक है। सूर्यमुखी, पीपल, नीला कुरेंजा और नीम। सिंपल, नीम तो हो नहीं सकती। अगर ये सवाल किसी को पता नहीं है फिर भी आप कर सकते हो, क्योंकि नीम के बारे में सब जानते हो, तो नीम तो हो ही नहीं सकती। सूर्यमुखी के बारे में सब जानते हो, किसान के बेटे होंगे तो आपको सब पता होगा, वो भी नहीं है, ठीक है। पीपल तो ऑब्वियसली नहीं है, तो बचा क्या, नीला कुरेंजा, तो कर दो इस पे टिक। ऐसे भी क्वेश्चन हो जाता है, अगर आपको नहीं आता है फिर भी आ जाता है, बट वो कब आता है, जब उधर चीज़ें आपको पता हो तीन वाली, तब जाके इसे तुक्का लग जाता है। सिंपल, सही हकीकत बता रहा हूँ और क्या, रियलिटी। जैसे कि क्वेश्चन अगर आपको नहीं आ रहा है बट तीन चीज़ों के बारे में आपको नॉलेज है तो आप इसको कर सकते हो, नहीं आते हुए भी आप कर सकते हो, और उसके लिए ये टिप यूज की जाती है, ठीक है। तो थर्ड हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा सी, ठीक है ना स्टूडेंट। ऐसे आपको करना है वहाँ पर भी। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, प्रकंद का एक उदाहरण है। मैंने आपसे बोला था आपको याद रखना है कि जड़ का रूपांतरण कौन है, तने का रूपांतरण कौन है, फूल का रूपांतरण कौन है। ये क्वेश्चन अक्सर कंपटीशन एग्जाम में तो पूछ लिया जाता है, बट आपके एंट्रेंस एग्जाम में तो पूछा जाता है, ठीक है। तो आपको पता हुआ होना चाहिए कि कौन से क्या है, ठीक है ना। तो लहसुन किसका रूपांतरण है, नींबू किसका है, अदरक किसका है, प्याज किसका है, ठीक है, पता है तो बता दो इसका आंसर। सिंपल, प्रकंद किसका उदाहरण है, अदरक क्या है, प्रकंद का ही तो उदाहरण है। अदरक हो गया और इसी प्रकार के हमारी हल्दी हो गई, ठीक है ना। ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है। सो स्टूडेंट, मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आपको जो तने के रूपांतरित है और जो जड़ के रूपांतरण है, पुष्प के रूपांतरित है, इसी प्रकार जो रूपांतरण है ना बहुत सारे, वो आपको एग्जाम्पल 10 से 15 तो याद रखने ही ऑलमोस्ट सबके। आपकी लाइफ बन जाएगी, बाद तक काम में आने वाला है। ये बहुत सारे को नहीं आता है इससे कि प्याज किसका रूपांतरण है, नींबू किसका है, लहसुन किसका है, अदरक किसका है, कंफ्यूज हो जाते हैं वो, ठीक है ना। अब बहुत सी चीज़ें ऐसी होती है कि अपन को लगती है कि जड़ का रूपांतरित है, बट ऐसा नहीं है, वो तने का रूपांतरित निकलती है। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, ठीक है। तो आपसे पूछ लिया जाए कि प्याज किसका है, तो आप बताइए कि जड़ का है ऑब्वियसली, बट ऐसा नहीं है। अरबी किसका रूपांतरण है, तो सभी बोलेंगे कि जड़ का है सर, ये तो सिंपल है, बट ऐसा नहीं है, वो तने का रूपांतरण है, ठीक है। इसी प्रकार आप देख सकते हो NCERT की इलेवेंथ में बहुत सारे आपको मिल जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कलिकारोपण उदाहरण है कायिक जनन, ऊतक संवर्धन, लैंगिक जनन का, प्रकीर्णन का। ये टर्म हमने पढ़ी थी कहाँ पर, NCERT जो ट्वेल्थ का फर्स्ट चैप्टर उसका ही तो हम ये पढ़ रहे हैं mcq, तो वहीं पर ही पढ़ी थी, ठीक है। तो कायिक जनन हमने क्या पढ़ा था, जनन के प्रकार, सेक्सुअल, असेक्सुअल और कायिक, ठीक है। तो सेक्सुअल के कुछ एग्जाम्पल हमने देखे थे, असेक्सुअल के देखे थे, और लैंगिक और हमारा सॉरी ये था कायिक, इसका भी हमने एग्जाम्पल देखे। तो कलिकारोपण किसका है बता दो, जिसको पता है, वहाँ पर हमने पढ़ी थी, सिंपल कायिक जनन का, ठीक है, राइट ऑप्शन ए हो जाएगा। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, गेहूं षट गुणित होता है जिसमें कुल गुणसूत्र 42 होती है, तो इसके किसी युग्मक गुणसूत्र होंगे बताइए। मैंने आपसे बोला था कि वो टेबल याद कर लेना, चैप्टर फर्स्ट में है, गुणसूत्र की संख्या उसमें दी हुई है बहुत सारी, आलू, टमाटो, प्याज और जो हमारी बिल्ली, कुत्ता, सब जानवरों के वहाँ पर गुणसूत्रों की संख्या दी हुई है। सो अगर आपको टेबल पता होगा ना, कुछ कुछ ना कुछ याद होगा तो आप इजीली इसको बता सकते हो, ठीक है। सो उस टेबल के अकॉर्डिंग इसका राइट ऑप्शन ए हमारा हो जाएगा 14 यानी कि 14, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि मक्का के अर्धसूत्रण टू एन में गुणसूत्रों की संख्या क्या होती है, क्रोमोसोम नंबर ये पूछा जा रहा है। और मैंने वहाँ पर जब चैप्टर पढ़ाया था NCERT का फर्स्ट जीवों में जनन, आपको टिप्स और ट्रिक भी बताई थी कैसे याद रखनी है ये टेबल।
क्रोमोसोम नंबरिंग की, ठीक है। तो जिन स्टूडेंटों ने वो मिस कर दिया तो वो सबसे बड़ी गलती कर रहे हैं, ठीक है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, अभी भी वक्त है, जाके देख लो, ठीक है ना। मक्का के तो बता दो राइट ऑप्शन, जिन्होंने वो चैप्टर पढ़ा था तो बता देगा, सिंपल सेवन, ठीक है। तो अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की और। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से किसका पादप का अगुणित होता है। डायरेक्ट क्वेश्चन है, तो शैवाल में भी होता है, कवक में भी होता है, ब्रायोफाइट्स में भी होता है, यानी कि सभी में होता है, यानी कि ऑप्शन डी हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की और। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इनमें किस समुदाय के पौधों में निषेचन के लिए, फर्टिलाइजेशन के लिए जल माध्यम की आवश्यकता होती है। नीट में पूछा गया क्वेश्चन से, ठीक है। तो हल्के में मत लेना, ब्रायोफाइट टेरिडोफाइट इलेवेंथ का है, सिंपल सी बात है, इलेवेंथ का जो NCERT CHEPTER है वहाँ से लिया गया है। हमारा फर्स्ट या सेकंड चैप्टर होगा, ठीक है, उसको भी हम देख लेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। क्लासिफिकेशन दिया हुआ है एनिमल का और प्लांट्स का, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको मैं पढ़ा दूंगा, ठीक है, वहाँ से क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है ना। तो सभी में होता है, यहाँ पर जो ब्रायोफाइटा दिया हुआ है, टेरिडोफाइटा, डी हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की और। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जब युग्मक संलयन यानी कि फर्टिलाइजेशन जीव के शरीर के बाहर होता है तब उसे कहते हैं, आपको पता है, ठीक है ना। अनिषेक जनन, ये सारे टर्म आपको याद रखने हैं, बाह्य निषेचन, आंतरिक निषेचन और भ्रूणोद्भव, ये सब हम पढ़ चुके हैं उसी चैप्टर में, ठीक है। जिन्होंने पढ़ा होगा सिंपल इसको ईजिली कर सकता है, और ये सबसे पहली बात हुई क्वेश्चन ईजी है, ठीक है। सो बता दीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। जी बिल्कुल सही सोचा, बाह्य निषेचन उसको बोलते हैं, यानी कि बी हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा। सो स्टूडेंट ये हमारे फिफ्टीन क्वेश्चन हो गए हैं, और वैसे क्वेश्चन तो बहुत सारे बकाया है, बट लॉन्ग हो जाएगा वीडियो, तो पार्ट सेकंड में हम कुछ कर लेंगे, ठीक है, और पार्ट थर्ड भी कर लेंगे। वैसे रहा तो प्रैक्टिस क्वेश्चन तो बहुत सारे बकाया, अभी बहुत सारे क्वेश्चन प्रिपेयर किए हुए हैं, तो वो भी मिल जाएंगे आपको पार्ट सेकंड थर्ड तक फोर्थ तक, ठीक है ना। बट आप चैनल पर बने रहो, रेगुलरिटी रखो, ठीक है ना। कुछ स्टूडेंट है जो रेगुलर हैं, उनका मेरे को पता है, कमेंट भी रेगुलर आते रहते हैं, ठीक है ना। तो जिन्होंने आ, वो चैप्टर नहीं पढ़ा था NCERT का, प्लीज़ जाइए, डिस्क्रिप्शन लिंक दिया हुआ है, उनको देख के इसको देखिए, तब और बेटर लगेगा आपको, ठीक है। और जिन्होंने वो चैप्टर वाला NCERT का जो मैंने पढ़ाया था साइंस एम के चैनल पर अपलोड कर दिया है, जिन्होंने वो देख लिया है तो नीचे डिस्क्रिप्शन लिंक दिया हुआ है COVID 19 का, सो आप वो देख सकते हो। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन उसके करा दिए मैंने, ठीक है। COVID 19 से क्वेश्चन आ सकता है क्योंकि ये ट्रेंड पर चल रहा है, सबसे भारी समस्या है, और आप मेडिकल के स्टूडेंट होने जा रहे हो तो आपसे पूछ लिया जा सकता है, तो वो क्वेश्चन आप देख लीजिए, डिस्क्रिप्शन लिंक दिया हुआ है, सब मिल जाएगा आपको। और जिन्होंने वो चैप्टर नहीं पढ़ा था NCERT वाला, वो पढ़ लीजिए, ठीक है। और कोई भी डाउट हो तो कमेंट कर दीजिए, ठीक है। Thank you, thank you all of you.